हार्ड हीटिंगवील क्या हेलो दोस्तों आप देख रहे हैं हुआ हर्ड हीटिंग वियॉजर। और मैं हूँ आपका दोस्त करंजी सिंग्वतिया. बैए जैसा कि आपको पता है कि अत्रप्रदेश में दो फेज के चुनाव हो चुके हैं पहले फेज में साथ फरवरी को बोट पड़े थे जिसमें 11 जलों की 58 सीटों में चुनाव संपन हुआ है और दूसरे फेज में 14 फरवरी को चुनाव हुआ है वह साथ मार्च को होगी रिंदा मार्च को थे अधरि मिसरी को पता चलोँ परेस्पार क कर्ऴें आपदन्स नहीं गया करेकद लेंध उढकांगे मिर्णाफ लन खेल सा रही जाल है पाटी बीजे बी समघ्न सर्टा से बाहर कर रही है यह बीकी दोबारा सरु पूर्ण बहुम्त के साथ स्रकार बिशन संग सांगये चुल यह रह चुका हों अच्छा के बाहु ह किस Murray कि एनुट कि sta तो सिंग साव आप हुमें बताईए कि जो 58 सीटों पर चुनाव हुआ है पहले फेज में आप उसमेंसे बीजेबी को कितनी सीटें दे रहे हैं अभी अभी योगी जी अभी तीवी पेडियम देख रहे थे योगी जी ने का कि दो चाल पांट सीट उन्गा चला गया बाट के म स्भी मिलन दिषयान करें और जीफटी काम मनटी जो यहां जब है काम ओडिया होता है गर्ट मोरें जीपिन और बेजैपी कोस भुचकी निकाल रहा है जंता गैसे होई तो अनाज कृत्वरे नुड़ा है यहां हर महीरण मिल रहा ऑज दeloces और यह श्रपना यह पैसा नहीं आएगा तो कहां से मिला करो होना कि जैसन कहां से पहलेगा बताएए कि सरकार ये पाल कुछ छापा खाना का चाइड तो है नहीं लिमित पैसा होता है उससे ही कालिकर चलता है बीजेपी को मिलने जारा है इसी कारण से भारदेंदा पार्टी सरकार्मारान में फुल पहले हैं और एक सवाल और इसमें के बीजेपी का जो पांट साल का कारेकार रहा है उसमें बीजेपी दावा कर रही है और बच्छर के दावा किया जाए रहा है, चाहे वो प्राइमिस्टर हो, चाहे हमारे कारे करता हो, चाहे कोई ही किसी तरह कारे करता हो, चाहे हमारे कम्क्षमंत्रियों, उनका यह दावा है कि विए कानून और वर्ष्था की इस्तिदी जो 2012-2078 तक रही, और फिर 2017-2022 तक रह कि आप जानते हैं कि इस तरह इस चुनाब में इसका को मिलेगा आप देख रहे हैं कि कानून मिवस्थात बिल्कुल सही का योगी जी और मौदी जी ने जब कॉमरेस का सरकार था तो आप देखें आपके जमान के बोजर पर से सर काट लिया गया था आप उसके बाद 2017 बिवाद अभी तक किसी खौज को किसी का ड़न तो जाटा है क्या जवाब देने में एक पर बर्दास करने के चंदा उसके पास है के दिया है कि देखो रखो इसलिए परसाजर टू टाइट है योगी जी का बोदी जी का सबकर कर अच्छा संदर्चक है और उने अच्छा अच्छा काटिया है कि जहाज जराकू बिमान भी जहा है भारत के अंदर इसके चक्र में चाइना जर्ट के मारे मूरी खोल रहा है नहीं तो आप पर चेक कर जाता क्योंकि हम से जनसंख्या में आगे हो लेकिन मोदी जी ने ऐसा कार्ज कर दिये कि भारत करना जी आराम से सुए और अच्छा करने बूदा जो हम आवाम से जब शाकरें अच्छा एक सवाल और के जो माफियाबादी परवारवादी तमंचावादी गुंड़ावादी इस तरह के सब्सक्रावाज जागा है समाजबादी बाटी को तो प्रदानमंद्री के दौरावी और मुख्यमंद्री के दौरावी क्या आपके आपने कहा कि जो इतने नेता लोग जब हैं चोरी होती है तो परहसाइज भुणा के लिए प्रशाषाल में इसा नहीं होता है है यह माप्या वाली का नहीं है अराम से लोग से अंदिंस सो रहे हैं माप्या करा लेया योगी करा जाया और सब्सक्राइब करें निया Divine-दूर रही शंड़ा किनर में के बहुत के लिए कि के छोगर्द को सब्सक्राइब सब्सक्राइब तया है ये लिए पर्सासन है तूल सब्सक्राइब करना box रहा है मैं त्रषिछ कॉसर् olsun क्या है कि यृफ्टन हाद कर Esse आ सकती है अच्छा हम कारेक्रमों के बारे में एक बार अस्वालाब करेंगे आप से कि जो कुछला योजना है उतके उसके अंतर के जो एक उस गेस्ट इंडर बाटे गए है बेगरों को मकान दिया गया है दो बार नासन भी मिल रहा है और जो प्रतेजल पेंशन है और विद् सब्सक्राइब करेंगे जो लड़की होगी उसको जो मिलेगा मिलना जोड़ी है क्योंकि हर बच्छे को मुवाइल अर्दक इतने परिवार ऐसे गरीब एक्तियां कि मुवाइल लिखाई नहीं है तो उसको तो मुवाइल चाहिए लैप्टॉप चाहिए जो पैसे बार अप पढ़ा रहा है वीजेपी के दौरा कि जो महलाओं का भूट परिस्ट है वह उत्रक्यक को पुर्सों ज्यादा बढ़ रहा है और महलाएं पिछले चुनाब में 2007 में भी महलाओं के भूट परिसत की संख्या जो बोट डाले के थे वो पुर्सों की संख्या से ज्यादा थी और अबके भी ऐसा ट्रेंड बन रहा है कि महिलाओं का बोट प्रसद जो पुरसों से जादा है और बीजेपी ये दावा कर रही है कि हमें उन महिलाओं के प्रसद के जादा बोट मिट रहे हैं क्या आप मानते हैं कि ये बाद सच है की ति तलाओं का जो काम हिए है श्टनिए चाले में उसकी मैं इसिता या ट्यूंक बन कि अंब्रस भोट नावाइव सफ्चाज द्लॉब कि ऑर यह कि भी यह आवभ को ढूंप न तो बनाए सिए आप लगाया है कि भी जेव मोटों का धौ्वी करन कर रहे हैं कॉल का मतलब है कि अगर मुस्लिम और याद जो एंपाई शमी करें समाजबादी पार्टी का उन्हें उनका तो एंट ब्लोग बोट हो गया मुस्लिम का लेकिन यह दावा किया जा रहा है कि बीजेपी दुर्मी करण के प्रयास कर रहे हैं कि अगर मुस्लिम याद उस तरफ जाते ह तो पूरा हिंदु वोट पर हमें पढ़ जाना चाहिए और यह आनूप लगा जारा के बुरका का जो मामला था इसमें कितनी सच्चा ही आप देख रहे हैं कि यह समाजबादी पार्टी के अगले जी हैं वो मुशलमानों के जी रहे हैं मुसल्मानों के चर्चा कर रहे हैं तो देखा गया कि भाई तुम यादव हो या मुसलिम हो एकत्र हो गया हो इसलिए थर्योगी जीने हिंदु का बॉंट नमी साहरा किया जागपाद के लराई बन लगी तो भाई चलो ऐसा करो तुम लोग मिल के हिंदु बॉंट के जालो जब यादव जीने गदी आज़े से कि मुसलिम मेरा है तो भी तेरा है कि तुम चीक है और उसने पकिस्तान का चर्चा उठा दिया बार बार इसलिए जनता नाप्रूसों पर बॉंट कर तो जनाब एक बात और आपसे कुछ नहीं थी कि पहले तो आप बताते हैं कि चार सु तीन सीट हैं पर चनाफ संपन होने जा रहा है दोजार सब्सक्राइब यानि ऐसा लगा था और पता नहीं चल रहा था कि बीजेपी की लहर है क्या है वो अंडर करेंट चल रहा है ऐसे कुछ पता नहीं चला था और हंग असेम्बली का जितने भी पोल आए थे एक जित पोल आए हों चाहे आपके सुरू में य जिसम्में यह का जाता कि बीजेपी की कोई लहर नहीं है और दोसों के आसपास एक जाएगी और हम लेसेम्बली आएगी तरसम अत्रिशन को बदान सबाएगी लेकिन क्या आपको ऐसा लग रहा है बीजेपी की इंचनाव में को अंडर करेंट चल रही है या को तूफान च अटी किदा मैंडागोट की है तो इस लिए कि मैंडागोट जो पुड्म मुष से लेगी तो पार तो मैंटी कहें कि बीजेपी क्या लिए एक बात और आप चारसो तीन सीटों मैंसे किस तरह पार्टी में क्याएगा समाजबादी का ओंगरेस है और बी जेपी एए और तो इसका मतले हैं तो इस वात को मानना पड़ेगा और पहने तालिस से पच्पर जो हुआ है उसमें पैंतालिस से अप्च्पर में हुआ उसमें तूसरे पहुआ हुआ उसमें लमसा मैं आप मादो कि यह अभी योगी जी अभी चीप बता है कि मैं पचास तूसमें अच्छा एक बात और यह सेकंड फेज में कुछ जले थे और यह थार्ड फेज में जो पीस फवरी को चुनाब हो रहा है इसमें भी मतले जो है कुछ ऐसे जिले आठनों जिले हैं जिसमें एटावा है मैंपुरी है एटा है और इन अलाकों में समाज पार्टी का अच्छा होल्ड है तो आप क्या सुमझते हैं कि हमस्ति टक्कर देया है समाजबादी को था है नहीं था भाष्याव कनें harla जिये रहे दिये थे उसको भी असाप वित्रान है अब जैसे संक्या देखा गया मुस्निम पर गया जो मुस्निम पर जिसले मुस्निम पर जाए और जब आप सही घंसर दे रहा है कि ताकि BJP का सीफ नहां से निखले समझवादी का कोई चर्चा ना करती हुआ कभी मुस्लिम समाथ अभी अभी की प्रगता रहा था कि मैं योगी जी का साथ हूं इदावाद डाव अच्छा एक बात और यह जो टिकेट बाटी कहें समाजबादी पार्टी देप्धार है और बीजएपी आप क्या समझते हैं कि यह जो गुंड़ारवी वालों इक को पॉलिटिशन बना देना हुआ का तक आप सही मानते हैं आप तुद देख रहे हैं कि बीजेपी ने एक भी गुंजागर्दी वाले दाग वाले को चिकर दिया गया जो जेल में बंध है वो भी जेल से रेक्सानल रहा है जिसमें माफिया का केस है जो जर्चलाव से संपती पर फिर भी उन्होंने उनको चिकर देकर अपना हाथ मुझ जो जनून चाहिए उसको दिया गया है इसलिए बीजेपी को आना तै अच्छा एक बात और बीजेपी पर आरूप लगाया जा रहा है कि जो अतीक है मुखतार अंसारी है यह रामपुर्वारे आजम खान है इनके खिलाब कड़ी कारवाई की गहीं है तो ऐसा आरूप लग को डार तक तक तो इसमें विसेष गरया रहा है इस आरूप में कहा तक सचाहिए यह अरूप नहीं है यह dakla कमा ऑट जीघ़े में आजम खां कहा है जो गलत है उसका इंसाफ तो हो गया और समाजबादी पार्टी ने तो इसलिए कि हम तो हार रहे हैं अगर इसको दे देंगे तो मैं भी जाओंगा मेरा सिंख फिर हो आ जाएगा अब थोड़ा की तरफ जा रहे हैं तो उसी के उपर में थोड़ा करेंगे यह लालू यादव को फिलाल जेल हुई है आला के अनॉसमेंट तो किस्तारी को होगा लेकिन कोट ने रुताय कर दिया कि हावाई उनको कन्विक्त किया गया उसमें जेल और जो एनॉसमेंट है करेंगे सबसे पहले बात दिये है कि सीवी आई का रिपोर्ट मों चला गया है रिपोर्स अब हो गया चाहसे चोगे आगया है तो जो जज का फैंसला होगा उसको कोई लीजा सकता है साइदा तो होना है चुछ चोड़ी आपने दिया इसमें कोई दुमत की बात नहीं है की सथाथी खुआ तक तक मैं सब्संदर्दन अर्चीट वाले जो नेता है वह इतना बुनगान करने लालु प्रशाद याधर का क्या जाता है कि आट डालु पिर उप्रशाद यह जाता है तो यौन पिर ऑनक्रेशाद को माद रहे हैं और ग्यान इलालु और शेदिस्ट व अगर्वा जोड पढ़ा लिखा अनपढ़गवार लिटी है वह भगवान का रूप दर्दा दे रहा है क्या सब किसो हुआ हो रहेंगे लालु का बेटा भी काता कि मैं किसो हुआ हूं समाज के अंदर ही रहना चाहिए अकल के बोली नहीं होना चाहिए समाज ही बनाता समाज ही बनाता है तो इसलिए हमारे जरातपात की लडाई की शेकर में सब्सक्राइब भी ळुक्ति हैं मैं लालु की लिक सेर कहना चाहूंगा उस शेर लूपर आप बरूफ के के ये शेह है और भौशूर के म कहते थे के पत्थर हैं हमें रोना नहीं आता यह ऐसा शेर स्टाट होता है के सुना है उनके असकों से बुजी lepya-shera की जो कहते थे कि पत्थर हैं ह तो लालू याद रखी उतनी अकट थी और वो कहते थे कि रोना नहीं आता आज उनका क्या आने वहां आज आतो देख रहे हैं जो आपने बच्चे से अलग गए बहुत से अलग गए बीटीया से अलग गए अलग है तो रोही तो रहें जेल में प्रेड़ा जो सजा काट रहा ह जो जेल आपने बनाया कियो क्यों घट किया तो सजा थो अगर मैं गल्द करोंगा तो आपको मिलेगा सजा कू सबके लिए एक सेकल नास्त कुछन उत्रपर देज के चणाबों के ऊपर के बड़ा दावा कर नहीं समाजबादी बाटियों और अखिले जादे बी बड़ा द बनाते हैं उसको तो मैं हमने पास करवाया था ये तो इन और पूरा किया है और अखिलेश एक बात और कह रहे हैं को हिंदू होने का भी कुछ दावा कर रहे हैं मैं तो बहुत बड़ा हिंदू हूं और एक बात नहीं किया कि मेरे सपने में कृष्ण भगवान आते हैं तो कृ कि आप यह बताओ ना कि अपनी बहु को आप अपना अगर समझते तो कि बहुत दूसरे पाड़े नहीं करते हैं और अभी बात किसमों के और अजुद्या मंदिर का निम्हें पांच साल पे उन्हें क्या प्यान ने उप्येट आप अगर दिया उस तो किया नहीं वीजे भी कि दिया है उसका हिसका लेते हैं कि मैं जन्ता के बिष्ट क्या बोड़ू क्या प्रसंता जवाब दूँ इसलिए आप भी अपना चुछकुला जाल नहीं तो इसका क्या मतलब है इसका मतलब जन्ता ने जवाब दिया आपको हडा के जद्धी सहटा कर बैठा दिया आपको कि आप साइब हो जाओ और बीएपी ने अच्छा काम करें उसको बोड़ दिके फिर्ट जिता के और राम जुद्धामंदी के दियमां खरबा दिया अच्छा एक अंतिम कोश्चन और एक अंतिम कोश्चन है कि आप 2017-2022 क का योगी का जो कारिकाल है वार्दिंता पार्टी का आप योगी को दस मैंसे कितने वाक्त देना चाहिए दस अच्छा काम दिया रहे तो ये ते सिंग साब और नो ने हमें इंट्रिव्यू दिया और आपने देखा हाकन के विचारा आपने सुने कितनी इस पस्ट रायम की ह है और आप इसका जो किस करवट बैठेगा यह तो मैं दस मार्च को पता चलेगा लेकिन उन्होंने जो दावा किया है कि बीजेपी की सीथे तीन सो से उपर आ रही है दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को जादे शेयर करें आप लोगों पर बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू वेरी मच